हेलो बच्चों, तो अब हम करने जा रहे हैं Official Reserve Account क्या होता है। हम्म, हमने पढ़ा था ना इससे पहले वीडियो के अंदर के डिफरेंट कंपोनेंट्स होते हैं BOP के। आपने पढ़ा करंट Account, आपने पढ़ा capital Account. तो बच्चों अगर BOP का एक पार्ट कौन Official Reserves Account होता है तब BOP हमेशा बैलेंस करता है। कैसे बैलेंस करता है समझिए। अगर आपके BOP में डेफिसिट हो रहा है, कमी आ रही है, किस वजह से? इंपोर्ट ज्यादा है, एक्सपोर्ट कम है, तो क्या किया जाता है, उस कमी को पूरा करने के लिए यहाँ पर जो Official Reserves Account मेंटेन किया गया है, कौन करता है? RBI करता है। उसमें से रिजर्व्स को निकाला जाता है, फॉरेन करेंसी को निकाला जाता है और BOP के डेफिसिट को पूरा किया जाता है। ठीक है। दूसरी चीज, अगर आपके BOP में सरप्लस आ रहा है, इंपोर्ट कम है, एक्सपोर्ट ज्यादा है, तो उस सरप्लस का क्या करें? उस सरप्लस को BOP के Account से निकाल के Official Reserves में डाल दिया जाता है। That means कि जब भी आपका Official Reserve Account BOP का पार्ट होता है तो BOP हमेशा बैलेंस करता है, ओके, अकाउंटिंग सेंस के अंदर। तो बच्चों बात आई Official Reserve Account होता क्या है। बच्चों ये एक ऐसा Account है जो इंडिकेट करता है रिजर्व्स को। किसके रिजर्व्स? फॉरेक्स के Reserve. किसके पास? RBI के पास। यस, हमारी कंट्री के पास जो मेन रिजर्व्स होते हैं फॉरेक्स के, वो किसके पास होते हैं? RBI के पास। तो RBI उसको किस Account में रखता है वो अब आपको पता चल गया, that is Official Reserves Account. Clear? और मैंने अभी आपको समझाया कि BOP से पैसा निकाला जाता है या पैसा डाला जाता है, तो उस टाइप की Transactions को बोलते हैं Official Reserve Transactions. क्लियर? तो Official Reserve Transactions क्या हैं? These are the transactions किसने की? मेड बाय सेंट्रल बैंक, जिससे क्या होगा? Which causes changes in its official reserves of foreign exchange. तो उसके Official Reserves उसके बेसिस पे चेंज होते हैं, बढ़ते हैं या गिरते हैं। और बच्चों कहता है this happens only when an economy withdraw from its stock of foreign exchange reserves to finance the deficit in its overall BOP. वहाँ से निकाला और BOP के डेफिसिट को पूरा किया, और BOP में सरप्लस है तो BOP से निकाला और Official Reserves में डाल दिया। और इसी चीज को हम अपनी नेक्स्ट स्लाइड में कवर करने जा रहे हैं। You can see here, तो Official Reserve Account कौन मेंटेन करता है? एमसीक्यू आ सकता है, वन मार्क का क्वेश्चन बन सकता है। कौन करता है जल्दी बताइए? RBI.
जो क्या इंडिकेट करता है कितने रिजर्व्स हैं हमारे पास फॉरेक्स के। क्लियर? दूसरी चीज, अगर ओवरऑल BOP बैलेंस पॉजिटिव है तो Official रिजर्व्स बढ़ेंगे। क्यों? क्योंकि अगर वहाँ सरप्लस है वहाँ से निकाला जाएगा और Official रिजर्व्स में डाल दिया जाएगा। बट वहाँ पर अगर वो नेगेटिव है, मतलब डेफिसिट है BOP के अंदर, तो क्या होगा? Official reserve से निकाल के BOP में डाला जाएगा। That means official reserves decrease हुए ना। क्लियर? तो हम यहाँ पे ऊपर वाले केस में पॉजिटिव के साथ सरप्लस भी लिख देते हैं और नीचे हमने डेफिसिट लिख ही दिया है। और तीसरी इंपॉर्टेंट चीज वो क्या, BOP बैलेंस तभी करता है तब जब हमारा Official reserve account इसका पार्ट होता है। बच्चों इसके बाद बात आती है किस चीज की, इंपॉर्टेंस क्या है Official reserve transactions की। बच्चों transactions की इंपॉर्टेंस आपको मालूम पड़ ही चुकी है कि हम इसकी हेल्प से क्या करते हैं, BOP को बैलेंस करते हैं। That means for balancing the BOP we require what? We require official reserve transactions. First point. Second point, बच्चों ये Account कौन मेंटेन कर रहा है? rbi. तो बच्चों जो भी रूटिंग होती है ना हमारी कंट्री के अंदर फॉरेक्स की, वो सारी इसी के थ्रू होती है, rbi के थ्रू होती है। तो ये हमें इंडिकेट करता है कि इस टाइम पे, किसी भी टाइम पे हमारी कंट्री के पास कितना फॉरेक्स रखा है। ठीक है, ये इंडिकेट करता है क्या, क्या इंडिकेट करता है कि कितना फॉरेक्स हमारी कंट्री के पास है और उसी बेसिस पे डिसीजंस लिए जा सकते हैं। लाइक लाइक, अगर फॉरेक्स कम रखा है तो हम डिसीजन लेंगे कि हमें कुछ ना कुछ स्टेप उठाना है ताकि हमारी एक्सपोर्ट्स बढ़े या डिफरेंट टाइप से हमारी कंट्री में सप्लाई राइज हो जाए फॉरेक्स की। और अगर हमारे पास ऑब्वियसली अगर सरप्लस पड़ा हुआ है, बहुत पड़ा है, तो अच्छा ना हम एक अच्छे पोजीशन पे हैं, हम अपने बड़े डिसीजंस ले सकते हैं। तो थर्ड इंपॉर्टेंस आप लिख सकते हैं। ऊपर वाले इंडिकेशन से हम क्या कर सकते हैं, we can take long term decisions. तो हमारे पास क्या बन गया, इंपॉर्टेंस आ गई तीन पॉइंट्स की। पहला balancing करने के लिए, दूसरा ये इंडिकेट करता है कितने फॉरेन रिजर्व्स हैं, फॉरेक्स रिजर्व्स हैं, और तीसरा ये लॉन्ग टर्म डिसीजंस लेने में भी हमारी हेल्प करता है। ओके, तो ये हमारा क्या था, Official reserves account क्या है और उसकी इंपॉर्टेंस क्या है। Official reserves account का हो या Official reserves transactions का हो, क्योंकि उसी Account से ही transactions होती हैं। तो ये हमारा।